तो चलिए गाइज, आप लोगों की भरपूर रिक्वेस्ट के ऊपर आज की इस वीडियो में हम लोग न्यू अमान लेजेंडरी स्ट्राइकर को अनलॉक और मैक्स करने लगे हैं। तो भाई वीडियो को एंड तक देखते रहिए। आप लोगों के इतने सारे Comments आ रहे थे कि भाई Ramadan Jackpot में जो अमान लेजेंडरी स्ट्राइकर हमें मिल रहा है उसको अनलॉक करो भाई। तो चलिए गाइज यहाँ पर इसको अनलॉक करने का ट्राई करते हैं। और हाँ, मुझे पता है भाई यहाँ पर जेम्स बहुत ही ज़्यादा वेस्ट होने वाले हैं। मैं आप लोगों के Comments भी पढ़ रहा था कि भाई मैंने चार चार पाँच हज़ार जेम्स, लोग बोल रहे थे Comments में, मैंने पाँच हज़ार जेम्स वेस्ट कर दिए इस Ramadan Jackpot के अंदर, लेकिन अभी तक स्ट्राइकर को मैं मैक्स नहीं कर पाया हूँ। और एक बंदे ने फेसबुक पर मैंने देखा पोस्ट में मैक्स किया हुआ था और वो बोल रहा था कि भाई मैंने तकरीबन साढ़े छः हज़ार जेम्स जो है वो वेस्ट कर दिए, तब जाकर ये स्ट्राइकर मैक्स हुआ है। और मैक्स होने के बाद ये स्ट्राइकर बहुत ही अजीब तरीके के इसके सेल्स वगैरह हैं, ऐसा कोई बेस्ट भी नहीं लगा मुझे ये। बाकी फिर भी हम लोग पूरी कोशिश करेंगे, दो हज़ार जेम्स तक जो है मैं पूरी कोशिश करूँगा वेस्ट करने की, ताकि ये स्ट्राइकर को जो है हम लोग मैक्स कर सकें। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि भाई दो हज़ार जेम्स में ये स्ट्राइकर मैक्स होने वाला है। तो स्ट्राइकर अनलॉक हो चुका है फाइनली, एक दो सौ जेम्स लगे इसके लिए, लेकिन भाई आगे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि आगे इसके पीसेस हमें बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले। आगे सिर्फ जेम्स ही वेस्ट होंगे और इसी तरीके के सिर्फ सिल्वर चेस्ट ही हमें बार बार देखने को मिलेंगे। और इन सिल्वर चेस्ट का हमारी आईडी के अंदर कितना यूज़ होता है ये तो आप सब लोग जानते ही होंगे भाई, कुछ निकलता ही नहीं है यार। और यहाँ पर फाइनली यार फ्रेंजे को गोल्डन चेस्ट मिल गया और इसके अंदर भी जो एक न्यू लेजेंडरी स्ट्राइकर था इलाही, उसके निकलने के यहाँ पर हमारे पास चांसेस थे बट नहीं निकला। फिर भी गाइस हम लोग पूरी कोशिश करते रहेंगे। आ, जब ये वीडियो मैंने स्टार्ट की थी, आप लोग शुरू में जाकर देख सकते हैं, मेरी आईडी में टोटल साढ़े छब्बीस हज़ार जेम्स थे, लेकिन अभी आप लोगों ने जेम्स को भी देखते रहना है। साढ़े छब्बीस हज़ार से गाइस ऑलमोस्ट हम लोग साढ़े पच्चीस हज़ार पर आ चुके हैं। एक हज़ार जेम्स गाइस हमने वेस्ट कर दिए हैं ऑलमोस्ट। और एक हज़ार जेम्स के अंदर गाइस अभी तक हमें जो है ना सिर्फ मेरे ख्याल से दो या तीन लेवल तक मुश्किल से स्ट्राइकर हमारा जा सकता है। और यहाँ पर गाइज हमारे जो जेम्स है वो साढ़े चौबीस हज़ार हो चुके हैं अभी, यानी कि दो हज़ार जेम्स मैं ऑलरेडी वेस्ट कर चुका हूँ। और एक चीज़ मैं ये नोट कर रहा हूँ कि भाई गोल्डन चेस्ट आजकल कुछ ज़्यादा ही मिल रहे हैं इस इवेंट के अंदर, लेकिन फिर भी यार इन गोल्डन चेस्ट के अंदर हमारी आईडीज़ के अंदर तो कुछ भी नहीं निकलता। आ, एक बार फोनिक्स स्ट्राइकर के पीसेस निकले थे, लेकिन जिन लोगों की न्यू आईडी है, जो न्यू आईडी बना रहे हैं, तो भाई उनकी आईडी के अंदर तो मज़ा ही मज़ा है भाई। सिर्फ गोल्डन चेस्ट के अंदर बहुत ही कमाल कमाल के रिवॉर्ड्स निकलते हैं उन लोगों के। तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं भाई चौबीस हज़ार जेम्स रह चुके हैं, यानी कि हमारे मैं अब तक जो है वो बाईस सौ से तकरीबन पच्चीस सौ जेम्स ऑलमोस्ट जो है यहाँ पर यूज़ कर चुका हूँ। बाकी के फ्लैशबैक के चेस्ट भी निकल रहे हैं, फ्रेंजे के चेस्ट भी निकल रहे हैं, लेकिन भाई हमें जो मेन रिवॉर्ड चाहिए ना वो है स्ट्राइकर के पीसेस। और स्ट्राइकर के भी पच्चीस पीसेस अगर बार बार निकलते रहे ना भाई फिर तो मज़ा ही आ जाएगा। और अगर फ्रेंजे के चेस्ट निकल रहे हैं तो भाई इसके अंदर वो न्यू वाला स्ट्राइकर भी नहीं निकल रहा यार, अगर वो अनलॉक हो जाए फिर भी तो कुछ मतलब अच्छा लगे। तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं भाई बहुत ही ज़्यादा मतलब मैं जेम्स वेस्ट कर चुका हूँ। मेरे पास तकरीबन अभी साढ़े तेईस हज़ार जेम्स हैं ऑलमोस्ट, यानी कि मैं दो तीन सौ जेम्स और वेस्ट करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हमारे पास जो है ना वो तीन हज़ार जेम्स भी वेस्ट हो जाएंगे। पहले मैं सोच रहा हूँ इसको अपग्रेड करके एक बार देख लेते हैं। मैं तीन हज़ार जेम्स के आसपास ऑलरेडी वेस्ट कर चुका हूँ। देखते हैं तीन हज़ार जेम्स में मैं कितने लेवल तक इसको जो है वो अपग्रेड कर पाता हूँ। तो लेवल पाँच पर भी ये अपग्रेड हो जाता है गाइज, लेकिन सिर्फ इतना ही बस गाइज तीन हज़ार जेम्स वेस्ट करने के बाद सिर्फ लेवल पाँच तक मैं इसको जो है वो अपग्रेड कर पाया हूँ। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई अगर आप इसको मैक्स करना चाहते हैं तो आपको कम से कम कम से कम मैं बता रहा हूँ पाँच हज़ार जेम्स आपके पास होने चाहिए। उसमें भी कोई गारंटी नहीं है कि ये स्ट्राइकर को आप मैक्स कर पाएंगे, क्योंकि शुरू में तो आपको इसके पीसेस वगैरह मिलेंगे, लेकिन बाद में सिर्फ आपके जेम्स ही वेस्ट होते हैं। आपको बार बार जो है वो सिल्वर चेस्ट, गोल्डन चेस्ट देखने को मिलता रहेगा, जिनके अंदर कोई भी रिवॉर्ड्स देखने को हमें नहीं मिलते। तो गाइज ध्यान से अगर आप इस स्ट्राइकर को अपग्रेड करना चाह रहे हो तो भाई शुरू से बता रहा हूँ पाँच हज़ार छः हज़ार जेम्स आपके पास होने चाहिए इस स्ट्राइकर को फुल मैक्स करने के लिए, कम से कम पाँच हज़ार जेम्स, और ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास आठ हज़ार जेम्स हो तो भाई फिर मुझे लगता है कि आप अच्छे तरीके से इसको मैक्स कर सकते हैं। बाकी गाइज आप लोग Comments करके बताना क्या क्या आप लोगों ने इस स्ट्राइकर को मैक्स कर लिया है, अगर नहीं किया तो कितने लेवल पर है। भाई मैं तो इसको फ़िलहाल आगे कोशिश कर रहा था कि भाई इसको मैक्स करूं, लेकिन भाई तीन हज़ार से ज़्यादा जेम्स ऑलरेडी मैं वेस्ट कर चुका हूं, लेकिन इससे ज़्यादा जेम्स मैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करने वाला इस स्ट्राइकर के पीछे। आप खुद ही सोचो भाई इससे कई गुना ज़्यादा पावरफुल स्ट्राइकर्स ऑलरेडी हमारे पास हैं, तो इस स्ट्राइकर के लिए जो कि नॉर्मल सा स्ट्राइकर है इसके लिए हज़ारों जेम्स वेस्ट करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है भाई। तीन हज़ार जेम्स ऑलरेडी मैं वेस्ट कर चुका हूँ और सिर्फ लेवल पाँच तक ये पहुँचा है। बाय गाइज मैं आज की वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।